Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस भी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए हिस्ट्री की CLASS-17 जो है लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले जो है हमने जो टॉपिक कवर किया था वो था आपका पुष्यभूति वंश, जिसे हम वर्धन वंश भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए आज हम दक्षिण भारत के जितने भी प्रमुख राजवंश हैं उनको एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। तो आज हमने मेनली जो है दो राजवंश कवर किए हैं इसमें। इसमें से हैं आपके पहला पल्लव वंश हम करेंगे और दूसरा राष्ट्रकूट वंश के बारे में जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे वो किसी भी एग्ज़ाम से रिलेटेड हो ऑल ओवर इंडिया, तो वो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट होने वाले हैं सभी क्वेश्चंस इन दोनों वंश से रिलेटेड। तो चलिए friends, without wasting any time हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम पल्लव वंश के बारे में बात करने वाले हैं आज के टॉपिक में। तो चलिए पल्लव वंश के बात, बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, दक्षिण भारत के जितने भी प्रमुख राजवंश थे फ्रेंड्स, उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला कौन सा था? पल्लव वंश। तो आइए देख लेते हैं कि पल्लव वंश जो है उसका एम्पायर कहाँ तक फैला था। तो फ्रेंड्स, ये है आपका पल्लव वंश। आप जो है मैप की हेल्प से देख सकते हैं कि पल्लव वंश कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। पूरे दक्षिण का जो ये एरिया है इसमें आपका पल्लव वंश था, ठीक है। और फ्रेंड्स, पल्लव वंश की अगर हम राजधानी की बात करें तो वो कहाँ थी? कांची, ठीक है। तो ये है कांची जो कि पल्लव वंश की राजधानी थी, ठीक है। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं कि पल्लव वंश के संस्थापक कौन थे। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि पल्लव वंश की स्थापना किसने की थी, who was the founder of Pallava dynasty, तो वो थे सिंह विष्णु। तो सिंह विष्णु ने जो है पल्लव वंश की स्थापना की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे कि पल्लव वंश की राजधानी कहाँ थी, where was the capital of Pallava dynasty. तो फ्रेंड्स, पल्लव वंश की राजधानी की अगर हम बात करें तो वो थी कांची। और कांची कहाँ है? तमिलनाडु में है। अभी मैंने आपको मैप से भी बता दिया है कि ये है कांची जो कि पल्लव वंश की राजधानी हुआ करती थी, ठीक है।
नेक्स्ट बात करेंगे कि पल्लव वंश के राजा किस धर्म को मानते थे। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें पल्लव डायनेस्टी की, तो which religion did the kings of Pallava dynasty follow. तो फ्रेंड्स पल्लव वंश के जो राजा थे वो मेनली वैष्णव धर्म को मानते थे, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट है कि पल्लव वंश के जो राजा है किस धर्म को मानते थे, तो वैष्णव धर्म को वो मानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि भारवी लेखक किसके दरबार में थे, तो फ्रेंड्स भारवी लेखक थे किसके दरबार में? सिंह विष्णु के दरबार में। Bharavi writer was in whose court. तो सिंह विष्णु जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किरातार्जुनीयम किसने लिखी है? तो friends who has written Kiratarjuniyam. तो फ्रेंड्स किरातार्जुनीयम जो बहुत ही फेमस बुक है वो किसने लिखी थी? भारवी के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है Kiratarjuniyam book written by Bharavi. Next बात करेंगे कि महाबलीपुरम के एकाश्रम मंदिर किसने बनवाए? Who built the monolithic temple of Mahabalipuram. तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें महाबलीपुरम के एकाश्रम मंदिर, तो ये बनवाए थे नरसिंह वर्मन फर्स्ट ने। नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा जो है महाबलीपुरम के एकाश्रम मंदिर बनवाए गए थे। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स ये है महाबलीपुरम के एकाश्रम मंदिर, ठीक है, monolithic temples of Mahabalipuram made by Narasimha Varman first. तो आप इमेज में देख सकते हैं कितने ही सुंदर हैं ये। नेक्स्ट बात करेंगे कि महाबलीपुरम के एकाश्रम मंदिर को क्या कहते हैं। तो friends what was the monolithic temple of Mahabalipuram called. तो फ्रेंड्स महाबलीपुरम के जो एकाश्रम मंदिर है उसे किस नाम से जाना जाता है? रथ के नाम से जाना जाता है। और ये महाबलीपुरम के पांच रथ की इमेज भी मैंने अटैच की है, तो आप इमेज में भी देख सकते हैं महाबलीपुरम के एकाश्रम मंदिर जिन्हें रथ कहा जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि महाबलीपुरम के एकाश्रम मंदिर की संख्या कितनी है, तो फ्रेंड्स महाबलीपुरम के जो एकाश्रम मंदिर हैं उनकी संख्या है सात। What was the number of monolithic temple of Mahabalipuram. तो सेवन जो है, सेवन मोनोलिथिक टेम्पल्स हैं महाबलीपुरम में, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इमेज से भी कि ये है महाबलीपुरम का जो मोनोलिथिक टेम्पल है।
नेक्स्ट बात करेंगे सबसे छोटा रथ। रथ किसे कहते हैं? मैंने कहा था जो एकाशम मंदिर है, मंदिरों को ही रथ कहा जाता है। और कितने मंदिर थे यहाँ पे? सात मंदिर थे जिसे रथ कहा जाता है। तो फ्रेंड्स वहीं अगर हम बात करें कि सबसे छोटा रथ किसका है, मीन्स सबसे छोटा जो मंदिर है महाबलीपुरम में वो किसका है? Who was the smallest chariot? तो फ्रेंड्स द्रौपदी का जो मंदिर है वो सबसे छोटा है। तो ये इमेज में मैंने अटैच किया है, ये जो दो मंदिर है, एक द्रौपदी का है और एक अर्जुन का मंदिर है। तो ये सबसे छोटे मंदिर है महाबलीपुरम के एकाशम मंदिर की। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सात समूह में से जो सबसे छोटा मंदिर है वो द्रौपदी का है, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करेंगे कि वतापी कौंड की उपाधि कौन लेता है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें who takes the title of Vatapi Konda, तो friends very very important question, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो वतापी कौंड की उपाधि नरसिंह वर्मन के द्वारा जो है ली जाती है। तो ये नरसिंह वर्मन की इमेज अटैच कर दी गई है, आप इमेज में देख सकते हैं कि नरसिंह वर्मन को वतापी कौंड की उपाधि दी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अरबों के आक्रमण के समय पल्लव वंश का राजा कौन था। तो friends who was the king of Pallava dynasty at the time of Arab invasion. तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि जब अरबों ने आक्रमण किया था पल्लवों के ऊपर, तो पल्लव का उस टाइम राजा कौन था? तो पल्लव वंश का राजा था नरसिंह वर्मन टू, ठीक है। तो याद रखना है कि जब पल्लवों ने पल्लवों के ऊपर अरबों द्वारा आक्रमण हुआ था तो उस टाइम नरसिंह वर्मन टू जो थे वहाँ के राजा थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि राजसिंह, आगमप्रिय और शंकर भगत। फ्रेंड्स ये जो आगमप्रिय है ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि जो आगमप्रिय की उपाधि किसको दी गई थी या आगमप्रिय की उपाधि कौन लेता है। तो आपको वैसे तो तीनों ही याद रखने हैं, कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, राजसिंह पूछा जाए, आगमप्रिय पूछा जाए या शंकर भगत पूछा जाए, ठीक है। तो ये तीनों ही उपाधियां जो है नरसिंह वर्मन टू के द्वारा ली गई थी, नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा जो है ये उपाधियां ली गई थी, ठीक है। Who takes the title of Raj Singh, Agampriya and Shankar Bhagat? तो these titles were taken by Narasimha Varman two, okay. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में द्रविड़ कला की शुरुआत किस मंदिर को बनाने से हुई थी? तो फ्रेंड्स, द्रविड़ कला की अगर हम बात करें कि भारत में जो द्रविड़ कला है उसकी शुरुआत, ठीक है, उसकी स्टार्टिंग जो है किस मंदिर को बनाने से हुई थी? The beginning of Dravid Kala in India started with the construction of which temple? तो friends, it was started with the construction of Kailashnath temple. तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि भारत में जो द्रविड़ कला की शुरुआत हुई थी वो कैलाशनाथ मंदिर को बनाने से शुरू हुई थी, ठीक है। तो याद रखना है कि द्रविड़ कला की शुरुआत किस मंदिर के बनाने के बाद शुरू हुई थी, तो कैलाशनाथ मंदिर, ठीक है। तो याद रखना है आपको, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट बात करेंगे कि दंडी किसके दरबार में थे। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें दंडी की, तो दंडी थे नरसिंह वर्मन टू के दरबार में। Dandi was in whose court? तो नरसिंह वर्मन टू के दरबार में थे दंडी, ठीक है। अब हम बात करें कि जो दंडी हैं दश कुमार चरित्रम के लेखक कौन थे। तो friends, who was the author of Dash Kumar Charitram, ठीक है। अगर हम बात करें कि दश कुमार चरित्रम के लेखक कौन थे, तो दंडी ही थे जिन्होंने दश कुमार चरित्रम की रचना की थी। तो ये इमेज है दश कुमार चरित्रम की, आप इमेज से देख सकते हैं कि जो दश कुमार चरित्रम है इसकी रचना किसके द्वारा की गई थी, तो इसकी जो रचना है वो दंडी के द्वारा की गई थी। तो very very important question exam में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन, और पूछा भी गया है। नेक्स्ट बात करेंगे कि कांची का मुक्तेश्वर मंदिर किसने बनवाया है। तो friends, who build the Mukteshwar temple of Kanchi, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये कहाँ है, ये है औरंगाबाद में, महाराष्ट्र में। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि कांची का मुक्तेश्वर मंदिर किसने बनवाया है, तो नरसिंह वर्मन टू के द्वारा ये बनवाया गया था। Who build the Mukteshwar temple of Kanchi, it was built by Narasimha Varman two. तो आप इमेज में देख सकते हैं ये है कांची का मुक्तेश्वर मंदिर जिसे नरसिंह वर्मन टू के द्वारा बनवाया गया था। तो फ्रेंड्स आप इमेज देख सकते हैं कितना सुंदर मंदिर है ये। नेक्स्ट बात करेंगे कि पल्लव वंश का अंतिम राजा कौन था। फ्रेंड्स जब भी मैं आपको कोई भी राजवंश करवाती हूँ मैं हमेशा आपसे यही कहती हूँ कि उस वंश का फर्स्ट राजा और लास्ट राजा हमेशा आपको याद होना चाहिए, ठीक है। वैसे ही अगर हम बात करें कि पल्लव वंश के संस्थापक, ठीक है, फर्स्ट राजा कौन थे, तो वो थे सिंह विष्णु। अब बात की जा रही है कि पल्लव वंश के अंतिम राजा कौन थे, तो फ्रेंड्स पल्लव वंश के अंतिम राजा कौन थे? Aparajita Varman. Who was the last king of Pallava dynasty? तो पल्लवा डायनेस्टी के लास्ट किंग थे अपराजित वर्मन, ठीक है। वहीं आपको पल्लव वंश की राजधानी याद रखनी है, क्या थी? कांची, तमिलनाडु थी पल्लव वंश की राजधानी, ठीक है।
तो ये हो गए हमारे पल्लव डायनेस्टी से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे। अब दक्षिण भारत के दूसरे राजवंश यानी कि राष्ट्रकूट वंश की हम बात करेंगे। तो चलिए अब राष्ट्रकूट वंश के बारे में जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये बात करते हैं, देखिए ये है राष्ट्रकूट वंश। तो राष्ट्रकूट वंश आप देख सकते हैं कि कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। तो ये राष्ट्रकूट वंश है, ठीक है फ्रेंड्स। तो राष्ट्रकूट डायनेस्टी का अंपायर आप मैप के इमेज जो है उसके हेल्प से आप देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा कि राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे। तो फ्रेंड्स राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक दंती दुर्ग थे। ये इमेज भी अटैच की है हमने दंती दुर्ग की। Who was the founder of Rashtrakuta dynasty? तो दंती दुर्ग जो है वो थे राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक। तो आपको कैसे याद रखना है कि जो दांत है, दांत की हेल्प से हम कोई भी चीज़ जो है इजीली कूट सकते हैं, ठीक है, दांतों से कूट सकते हैं। तो वैसे ही दंती दुर्ग राष्ट्रकूट, तो इस तरह से कोरिलेट करके आप याद रखेंगे राष्ट्रकूट वंश के फाउंडर दंती दुर्ग, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट बात करते हैं राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कहाँ थी। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें राष्ट्रकूट वंश की capital, where was the capital of Rashtrakuta dynasty, तो फ्रेंड्स ये थी मान्यखेत या मान्यकर। तो कई बार एग्ज़ाम की ऑप्शन में मान्यखेत भी दिया होता है, कई जगह मान्यकर भी दिया होता है। तो दोनों ऑप्शंस में से जो भी दिया होगा आप उस पर टिक कर सकते हैं, दोनों ही करेक्ट हैं। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं मैप में ये है मान्यखेत आपका, ठीक है। तो मान्यखेत की जो है किसकी राजधानी थी, कैपिटल ऑफ राष्ट्रकूटा डायनेस्टी, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एलोरा का प्रसिद्ध कैलाशनाथ मंदिर किसने बनवाया? Who built the famous Kailashnath temple of Ellora? तो फ्रेंड्स एलोरा की जो कैलाशनाथ मंदिर है वो किसने बनाया था? कृष्ण फर्स्ट के द्वारा बनाया गया था एलोरा का कैलाशनाथ मंदिर। तो आप ये देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल जो टेम्पल है ये, तो ये कृष्ण फर्स्ट ने बनवाया था। ये है एलोरा का कैलाशनाथ मंदिर, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कि राष्ट्रकूट वंश का वह शासक जिसने कन्नौज पर अधिकार करने के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था। The ruler of the Rashtrakuta dynasty who took part in the tripartite struggle to capture Kannauj. तो फ्रेंड्स राष्ट्रकूट वंश के कौन से शासक ने जो त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था कन्नौज पर अधिकार करने के लिए, वो थे राजा ध्रुव। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आपको कि राष्ट्रकूट वंश के वह कौन से शासक थे जिन्होंने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था कन्नौज पर विजय पाने के लिए, तो वो थे राजा ध्रुव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि राष्ट्रकूट वंश के किस शासक को धारावर्ष कहते हैं? तो फ्रेंड्स किस शासक को धारावर्ष कहते हैं? Which ruler of Rashtrakuta dynasty is called Dharavarsha? तो फ्रेंड राजा ध्रुव जो है, किंग ध्रुव, उन्हीं को ही जो है धारावर्ष के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। नेक्स्ट है कि कन्नड़ में कविराज मार्ग की रचना कौन करते हैं? तो फ्रेंड्स कविराज मार्ग की रचना, ठीक है, who has composed Kaviraj Marga in Kannada? तो फ्रेंड्स अमोघ वर्ष के द्वारा जो है कवि राजमार्ग की रचना की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अमोघ वर्ष किस धर्म को मानता था? तो फ्रेंड्स अमोघ वर्ष जो है जैन धर्म को मानते थे। Amoghavarsha believed in which religion? तो फ्रेंड्स जैनिज्म में जो है अमोघ वर्ष जो है बिलीव करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अभी हमने इससे पहले पढ़ा पल्लव वंश, तो जो पल्लव वंश के राजा थे वो वैष्णव धर्म को मानते थे, लेकिन जो अब हम बात कर रहे हैं राष्ट्रकूट वंश की, राष्ट्रकूट वंश में भी अमोघ वर्ष जो राजा थे वो मानते थे जैन धर्म को, ठीक है। अब बात करेंगे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की, जिनसेन महावीर आचार्य किसके दरबार में थे? तो फ्रेंड्स अगर जिनसेन पूछा जाए या फिर महावीर आचार्य पूछा जाए, ठीक है, तो ये दोनों ही अमोघ वर्ष के दरबार में थे। Jinasena and Mahavir Acharya were in whose court? It was in Maha Amoghavarsha's court, ठीक है। तो याद रखना है कि जिनसेन और महावीर आचार्य दोनों ही जो थे वो अमोघ वर्ष के दरबार में थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आदि पुराण की रचना कौन करता है? ठीक है, आदि पुराण की रचना भी किसके द्वारा की गई थी? जिनसेन के द्वारा की गई थी। Who composed the Adi Purana? तो friends Adi Purana was composed by Jinasena. तो ये इमेज है आदि पुराण की, आप देख सकते हैं इमेज की हेल्प से। तो इसकी रचना किसने की थी? जिनसेन के द्वारा की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे अमोघ वर्ष ने जल संधि कहाँ पर ली थी, जल समाधि कहाँ पर ली थी? तो friends where did Amoghavarsha take water samadhi? तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि अमोघ वर्ष ने जल समाधि कहाँ ली थी, तो तुंगभद्रा नदी के किनारे जो है अमोघ वर्ष ने जल समाधि ली थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उसकी बात करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको मार्क कर लेना है इसे इम्पॉर्टेंट, और कई एग्जाम्स में ये पूछा जा चुका है क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या है हमारा कि आलम सूदी किसके दरबार में भारत आए थे? तो friends, in whose court did Alam Sudi came to India? तो फ्रेंड्स, आलम सूदी की अगर हम बात करें तो वो इंद्र थर्ड के शासनकाल में जो है भारत आए थे और उन्हीं के दरबार में जो वो आए थे, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोबारा मैं रिपीट कर रही हूँ, आलम सूदी किसके दरबार में भारत आए थे? तो फ्रेंड्स, इंद्र थर्ड के शासनकाल में वह भारत आए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रकूट वंश का अंतिम शासक कौन था? तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक की, इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, देखो फर्स्ट और लास्ट, ठीक है, किसने स्थापना की और उस जो वंश है उसका अंतिम राजा कौन था। तो ये मैं बार-बार कहती हूँ कि ये दोनों ही क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी डायनेस्टी के अगर हम डिस्कस कर रहे हों। तो अब बात कर रहे हैं हम राष्ट्रकूट वंश की, ठीक है। Who was the last ruler of Rashtrakuta dynasty? तो फ्रेंड्स, अंतिम राजा कौन था राष्ट्रकूट वंश का? तो वो थे कृष्ण थर्ड। याद रखना है आपको, कृष्ण थर्ड राष्ट्रकूट वंश के अंतिम राजा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि कन्नड़ भाषा के कवि पौन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, कन्नड़ भाषा के कवि पौन किसके दरबार में रहते थे? In whose court did the Kannada language poet Ponna live? तो फ्रेंड्स, कन्नड़ भाषा के कवि पौन कृष्ण थर्ड के दरबार में रहते थे, ठीक है। अब बात करेंगे कि शांति पुराण की रचना किसने की? तो फ्रेंड्स, शांति पुराण की रचना भी पौन के द्वारा की गई थी। Who composes Shanti Purana? It was composed by Ponna, ठीक है। तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा और एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था? तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें एलोरा और एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण, तो राष्ट्रकूटों के द्वारा जो है एलोरा और एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण करवाया गया था और ये कहाँ है? महाराष्ट्र में है, ठीक है। Who built the caves of Ellora and Elephanta? तो ये है राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के द्वारा जो है एलिफेंटा और एलोरा की जो केव्स हैं वो बनाई गई थी। तो ये इमेज है फ्रेंड्स एलिफेंटा केव्स की, ठीक है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर हैं ये। नेक्स्ट बात करेंगे कि एलोरा में कितनी गुफाएं हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें एलोरा की, how many caves are there in Ellora, तो there are thirty four caves in Ellora, ठीक है। तो एलोरा में कितनी गुफाएं हैं? चौंतीस गुफाएं हैं एलोरा में। तो आप देख सकते हैं ये है एलोरा की गुफाएं, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट बात करेंगे कि एलोरा की गुफाओं का सबसे पहले उल्लेख कौन करता है? Who was the first to mention Ellora caves? तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि एलोरा की गुफाओं का सबसे पहले उल्लेख किसके द्वारा किया गया था, तो थेवी नोट के द्वारा। तो याद रखना है, एलोरा की गुफाओं का सबसे पहले उल्लेख थेवीनोट के द्वारा किया गया था। तो देखो ऐसे याद रखना कि जो एलोरा की गुफाओं को सबसे पहले किसने नोट किया था, तो थेवीनोट, नोट नोट से याद रख लेना, ठीक है। Who was the first to mention Ellora cave, तो Thevenot was the first person to mention about Ellora caves, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट बात करते हैं कि एक से बारह तक जो गुफाएँ हैं वो किस धर्म को समर्पित है। तो अभी हमने बात की कि थर्टी फोर गुफाएँ हैं एलोरा में, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे कि एक से बारह तक, मतलब caves from one to twelve are dedicated to which religion. तो फ्रेंड्स जो एक से बारह तक गुफाएँ हैं वो बौद्ध धर्म को समर्पित हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये ट्वेल्थ नंबर की जो गुफा है वो है, इसमें बौद्ध धर्म से जो रिलेटेड इमेजेस जो है बनाई गई हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एक से जो बारह नंबर, टोटल बारह गुफाएँ जो है स्टार्टिंग की वो बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, ठीक है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट कि तेरह से उनतीस तक गुफाएँ किस धर्म को समर्पित हैं। Caves from thirteen to twenty nine are dedicated to which religion. तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें तेरह से उनतीस की तो वो हिंदू धर्म को समर्पित है। आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी नाइन्थ नंबर की गुफा है। तो आप देख सकते हैं शिव और पार्वती की जो पिक्चर्स हैं वो बनाई गई हैं इस गुफा में। तो जो तेरह से उनतीस तक सभी गुफाएँ हैं उसमें हिंदू धर्म से रिलेटेड जितने भी भगवान हैं उनकी इमेजेस बनाई गई हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब आते हैं हम थर्टी से थर्टी फोर। तो फ्रेंड्स लास्ट की जो चार गुफाएँ हैं, ठीक है, तो थर्टी से थर्टी फोर तक गुफाएँ जो हैं किस धर्म को समर्पित है, यानी कि caves from thirty to thirty four are dedicated to which religion. तो फ्रेंड्स तीस से जो चौंतीस तक की गुफाएँ हैं वो जैन धर्म को समर्पित हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि जो ये जैन धर्म से रिलेटेड ये, ये चौंतीसवें नंबर की गुफा है, तो इसमें जैन धर्म से रिलेटेड जो इमेजेस हैं वो बनाई गई हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इमेज की हेल्प से। अब बात करेंगे कि बौद्ध धर्म, बौद्ध गुफाओं में सबसे प्रसिद्ध गुफा कौन सी है। तो मैंने आपको बताया एक से जो बारह तक गुफाएँ हैं वो किसको समर्पित हैं, तो बौद्ध धर्म को समर्पित हैं। लेकिन अब हम स्पेशली बात कर रहे हैं टेंथ नंबर की जो गुफा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो दसवें नंबर की गुफा है वो किसको समर्पित है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये कहते हैं कि जो दसवें नंबर की गुफा है ये बौद्ध धर्म को समर्पित है, ठीक है। और सबसे प्रसिद्ध जो गुफा है बौद्ध धर्म की, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि बौद्ध गुफाओं में सबसे फेमस गुफा कौन सी है, तो फ्रेंड्स ये है दसवें नंबर की गुफा। तो सबसे एक से बारह तक मैंने आपको बताया कि बौद्ध धर्म की गुफाएं हैं, लेकिन इन बारह गुफाओं में से दसवें नंबर की जो गुफा है वो सबसे फेमस है और इसमें किसकी इमेज है, तो ये विश्वकर्मा को समर्पित है। दसवें नंबर की जो गुफा है वो किसको समर्पित है, तो विश्वकर्मा को समर्पित है ये गुफा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कि भारत का वह राजवंश जिसने मुस्लिम व्यापारियों को भारत में बसने की आज्ञा दी थी। तो friends the first dynasty of India that allowed Muslim traders to settle in India. तो फ्रेंड्स वह राजवंश कौन था, कौन सा था जिसने सबसे पहले मुस्लिम व्यापारियों को भारत में बसने की आज्ञा दी थी, तो वो थे राष्ट्रकूट वंश। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा जो भी राष्ट्रकूट वंश से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो हमने सभी डिस्कस कर लिए हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी क्वेश्चंस हैं वो हम सभी इसमें डिस्कस कर चुके हैं। तो इसके बाद जो हम नेक्स्ट टॉपिक करने वाले हैं चालुक्य वंश को हम डिस्कस करेंगे, जिसे कल्याणी वंश भी कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे पल्लव डायनेस्टी और राष्ट्रकूट डायनेस्टी से, तो वो सभी कंप्लीट हो गए हैं। होपफुली फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए और ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो thank you friends, thank you for watching my video. Keep learning and keep smiling. All the best for your future exams. Thank you friends.